देहरादून में एक बार फिर कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है इनमें देहरादून और आसपास के जिले भी शामिल है जिकिसको का कहना है कि कोरोना से बचाओ के लिए साबधानी बरतनी होगी और लोगों को गाइडलाइन का पालन करना होगा बीते 24 घंटे में कोरोना की 1501 सैंपल की जाँच रिपोर्ट नेगेटिव आई और आठ जिलो में 99 लोग कोरोना से संक्रमित पाई गए हैं जबकि देहरादोन सिले में सबसे अधिक बासर्ट संक्रमंट के मामले सामने आए जो चौकाने वाले आखड़े हैं बढ़ते मामलों को देखते हुए जिकिसकों ने लोगों से अपील की है कि यदि खासी जुखाम बुखार जैसे लक्षण हो तो अपना निशुलक आर्ट PCR और एंटीचर्ण टेस्ट कर वालें